प्रेंट्स वेल्कम तो माई यूटीब चानल और इस वीडियो में हम देखेंगे नेट्रल गास के अनल इस वीक तो लेट्स टार्ट भी तो मन्तली चार्ट तो फ्राइडे की दिन हमने नेट्रल गास में लगब अब ट्रीशिक्स के अरौंड क्लोजिंग देखेंगे बारा उपर गेंगे साथ बंद हुए लगबग 3.5 परसेंट गेंगे हमने और यहां मन्तली चार्ट पर आप देख सकते हो कि इस माईने के लिए हम नेट्रल गेस्ट परसेंट प्लस लास्ट मन्त हमने साड़ी साथ परस बनाके तो यहां जो है तो नीचे के तरफ आपते खत्यती जो 20 मन्स का अवरेज ता हुआ सब्सक्राइब लेने बाद बांस बैट दिया है तो यह आगे कंटिनू होगा यहां हो सकता है कि थोड़ा सामें साइडवेस भी देखने को मिले मगर एक बार बेस बनने की बार हम जो है तो फोर फोर तरीका लेवल देखेंगे और उसके उपर भी शायद देख सकते हैं लॉंगर डब में और शायद जिस तरह से प्राइस पैटन बन रहा है मंतली चाट में हम 600 प्लस के लेवल जो है तो नाशराइब बेस में आते हुए देख सकते है एस पर मंतली चाट तो मंतली चाट बुलिश है यहां मेरा लॉंग का वियू रहेगा यहां आपको बाई और डिप स्ट्राटेजी यूज़ करने है जब तक नैचरल गास थ्री पूर्ड थ्री अंडर्ड के ऊपर है तब तक आपको जो है तो लॉंग करने का ही सोचना है वित किया क्यों कि यहां जो है तो नीचे के अवरेज करने के लिए आ रहा है यहां हमने जो ट्वेंटी विक का एवरेज उसको टेस्ट करते हुए देखा है इस सब्सक्राइब जो था लगवग 3.5 आए तो लगवग चार सो रुपए तो लगवा हमने 59 रुपिस का रेंज हो सकते हैं तो यहां अगर 300 की तरफ प्रिट्रेश्मेंट आता है तो उसमें मोस्ली अगर आपको मीडियम को लॉंगर टर्म व्यू है तो यह डिक्लाइन आपको बाइंग के लिए यूज करना चाहिए क्योंकि मंद्ली चार्ट जाए तो बुलिश है मगर आपको यहां करना पड़ेगा यहां मंद्ली चार्ट पे नीचे के तरफ 335 और 307 यह मेजर आवरेजेस है और इन आवरेजेस को आने वाले हफ्ते में शायद नेशर टेस्ट कर सकता है यहां वीक्ली चार्ट पे थोड़ा सा बेरिश लग रहा है और यहां रेट्रेस्ट के सिगनल दिख रहे है तो यहां जो एग्रेशिव ट्रेडर है वो शॉट भी जा सकते हैं मगर शॉट रिस्क ही होगा अगर शॉट करना है आपको तो चार्ट के आराउंड आपको शॉट करना है स्टॉप लास आपका चार्ट के ऊपर रहेगा और नीचे 335 और 300 के टार्गेट जो है तो यहां जो है तो लांग ट्रेडी देखेंगे अगर 300 के आराउंड मिलता है हमें तो हम वहां लांग जाने की कोशिक करेंगी क्योंकि वहां से अच्छा का से लगवा 240-250 रुपए की गयर देखने हो मैं सकते हैं मीडियम तरम में अभी देखते हैं डेली चार्ट तो डेली च जाना चाहूंगा यह हम लोग मोसली लॉंग के ही मौप धुंडेंगे अगर आपको शॉट तम में लॉंग करना है तो या फिर आप लॉंग हूं तो आपका जो स्टॉपलास है वह होना चाहिए सूपर ट्रेंड के नीचे जो यह लगवक 338 तो आपको नैट्रल गैस करीज इतना है तो 340 से 345 को रेंज आपके लिए अच्छा है अगर लॉंग जाना है तो आपको स्टॉपलास रखना है 335 के नीचे और जो टार्गेट बनेगा आपका वो 393 और उसके बाद में 420 और लास में जो है सुपर ट्रेंट पर सबूर्ट लिया है और वहां से रिवर सो दिखाया है तो यह बुलिश साइन है या मुझे लगता है कि हम जो है तो नीचे के लेवल पर नाच्रल गास में लता है तो हम 335 के स्टॉपलास के साथ हम टार्गेट रखेंगे 395 और 420 के टार्गेट के लिए अगले अप्टे के लिए नाच्रल गास में हम लॉंग करेंगे हमारा एंट्री जोन रहेगा 340 से 345 के बीच में या फिर 340 से 350 के बीच में एक्यूम्लेट करना है 335 के नीचे स्टॉप लॉस पहला टार्गेट रहेगा 395 बुसरा टार्गेट रहेगा 420 और माक्सिमाम टार्गेट रहेगा इसका लगबग 460 रुपेग या 460 बुलिच लग रहे तो शॉट्टम चाट पर बुलिच यहां बाइका सिगनल विकली चाट पर नेगेटिव यहां करेक्शन का सिगनल बट आई वीड आवएड क्योंकि डेली चाट जो है तो वह अरले रिवर्सल के साहिन दे रहा है तो यह सिगनल भी हो सकता है मंत्ली चाट यहां जो है तो यह बुलिच सिगनल है यहां रिकवरी के चांसे से लॉंगर टम है और यहां प्वर प्वर ट्रीके टार्गेट हमें लॉंगर टम में देखने को मिल सकते हैं तो आप मेरे साथ लाइव मार्केट में ट्रेड करना चाते हूं तो में मिल जाएगा और थैंक्यों पर वाइटि इस विडियो अब्सक्राइब नाओ एंड प्रेस्ट अप्डेल आपके नेवर मिस्स अपडेट